हेलो, सुनो तो, मैं बहुत दिनों से तुमसे एक बात कहना चाह रहा था बोलो, क्या बात है? I love you यार, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ प्यार? किस रिस्ते से? ना आप मेरे भाई हो, ना चाचा हो, ना मामा हो, आखिर आप किस रिस्ते से प्यार करते हो? अपना आशिक ही समझ लो आशिक? पर हम तो यहाँ पढ़ने आये हैं इससे क्या फर्क पढ़ता है? पढ़ाई के समय पढ़ाई और बाकी के समय प्यार क्या हमारा समाच इसकी इजाज़त देगा? क्या मेरे माबाप को जब इस प्यार का पता चलेगा तो उन्हें दुख नहीं होगा? कहीं हमारा समाच साधी से पहले किया गया प्यार को पाप तो नहीं कहेगा? समाच समाच समाच, समाच तुमारे घर को खाना देता है क्या? नहीं ना, तो फिर समाथ से क्या लेना देना आपकी कोई बेहन है? हाँ है, दोनों कोलिज में पढ़ती है कल दोनों को बोलना कि अपना अपना आशिक ढूंडे और खुब प्यार करे तेरी ये मजाल, तु मेरे बेहनों के बारे में क्यों? फट गया, प्यार का नसा, क्या मैं किसी की बेहन नहीं हूँ? क्या तेरी बेहन आसमान से उत्री है? नहीं, वो भी मेरे जैसे किसी मा की गर्भ से जन लिये खुद की बेहन बेहन है और दूसरों की बेहन राह चलती लड़की यही दोगली सोच मनुस्य जैसे ग्यानी प्रानी को हैवान बना देती है उसे बलतकारी और दुसकर्मी बना देती है कर्म करो भाईया, माबापने पढ़ने भेजा है, पढ़ो यही कर्म है, माबापके सपनों को साकार करो इससे बढ़कर कोई प्यार नहीं है एक माबाप अपने बाल बच्चों के पालन पोसन में ही अपने सारी जिंदगी बिता देते हैं तो क्या जवान होकर हम उनको बेज़त करें जिसने अपना खून पिला कर पाला क्या उनकी भावनाओं का खून करते जिस भाई ने जिन हाथों से गोद में खिलाया क्या उन हाथों को कारते, क्या यही प्यार है, अगर यह प्यार है, तो पाप क्या है, क्या माबाप का हमारे जीवन पर कोई अधिकार ने, साधी से पहले प्यार जिसने भी किया, उसे दो रास्ते मिलेंगे, पहला, प्यार और पढ़ाई एक साथ हो नहीं सकता, कॉलेज में आ आप जूट बोलोगी और जूट बोलना पाप है तो फिर यह सोचो कि आप प्यार कर रही हो या पाप तीसरा अगर माबाप को आपका प्रेमी पसंद नहीं है तो प्रेमी को छोड़ोगी नहीं और माबाप को छोड़ना आसान नहीं है अगर माबाप को छोड़ती हो तो पहले सोचो अगर आपके प्रेमी का साल दो साल का प्यार प्यार है तो आपके माबाप ने जो आपके लिए 18-19 साल तक किया क्या वो पाप था आपने जिस गर्व से जन लिया उस गर्व की अगर आप इज्जित नहीं कर सकती तो उससे बदनाम करने का भी आपको कोई हग नहीं है इसलिए हे दीदी हे बहन इस जिंदगी में कुछ नहीं है कर्म प्रधान है कर्म ही पूजा है बस कर्म कीजिए ये तन नस्वार है एक दिन नस्ठ हो जाएगा दो पल के सारे रिक सुख के लिए अपनों को मत द्यागिए अगर कन्यादान करने के लिए भगवान ने हैं तो कोट में जाकर जज या वकिल से कन्यादन क्यूं करा है मैंने इस गाने में लड़की जाती पर जोड दिया है क्योंकि मैं एक लड़की हूं और जानती हूं कि एक लड़की का मन अगर पवित्र है तो कोई माई का लाल उसे छुना तो दूर नजर उठा कर देखेगा तो उसकी आखे जल जाएती है